तो दोस्तों मेरा नाम है राहुल, स्वागत है आपका टेक्निकल वर्क यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों अगर आपका इस टाइप का प्लग, चाहे वो वाटर हीटर का हो, एक्सटेंशन बोर्ड का हो, किसी भी इक्विपमेंट का हो, अगर वो ख़राब हो गया तो इसकी जगह आप दूसरा 3 Pin Plug कैसे Change करेंगे इस वीडियो में बताने वाला हूँ। इस टाइप का जो प्लग होता है क्या होता है, यहाँ पर बीच में शॉर्ट हो जाता है या क्या होता है इसके जो टर्मिनल होते हैं हीट हो जाते हैं, अंदर शॉर्ट हो जाता है, इस वजह से हमारा जो 3 Pin Plug है वर्क नहीं करता। तो इसकी जगह आप दूसरा 3 Pin Plug यूज़ कर सकते हैं, इस टाइप का यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक और 3 Pin Plug ले लिया है। अब बात करते हैं यहाँ पर जो तीन टर्मिनल, ऊपर वाला टर्मिनल अर्थिंग का होता है, नीचे वाले दो टर्मिनल होते हैं फेस और न्यूट्रल सप्लाई कनेक्ट करना होता है। एक टर्मिनल पे आप फेस, दूसरे पे न्यूट्रल सप्लाई कनेक्ट कर सकते हैं। और साथ में इसकी वायर को देखते हैं, यहाँ पर जो इसकी वायर है 3 कोर की वायर है, जो ब्लैक वाली वायर है वो न्यूट्रल सप्लाई के लिए यूज़ करते हैं, रेड वाली वायर हम फेस सप्लाई के लिए यूज़ करते हैं, जो ग्रीन वाली वायर होती है अर्थिंग के लिए होती है। अब बात करते हैं इसके कनेक्शन का, तो इसको खोल लेते हैं, इसके बाद हम इसका कनेक्शन करते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने 3 Pin Plug को खोल दिया है। अब यहाँ पर आपको ये तीन तार दिखाई दे रहे हैं, इसमें हमें कनेक्ट करना है। तो ऊपर वाला जो टर्मिनल होता है वो अर्थिंग के लिए होता है, नीचे वाले दो टर्मिनल होते हैं वो फेस और न्यूट्रल सप्लाई के, के लिए हम कनेक्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें ग्रीन वाले वायर को ऊपर वाले टर्मिनल पे कनेक्ट करना होता है, उसके बाद जो बाकी दो वायर बचते हैं उसे दोनों में से किसी भी टर्मिनल पे आप कनेक्ट कर सकते हैं। सबसे पहले हम इसे वायर के अंदर लगाए थे, ज़्यादातर लोग भूल जाते हैं इसे लगाना। तो यहाँ पर देखिए अंदर डाल दिया वायर में, और इसी साथ में यहाँ पर आपको ये जो दिखाई दे रहा है इसको हल्का से लूज़ कर लेते हैं ताकि यहाँ पर कनेक्शन करने में आसानी हो। देखिए यहाँ पर मैंने इसे थोड़ा सा लूज़ कर दिया। अब सबसे पहले हमें क्या करना है, जो ग्रीन वाली वायर है सबसे ऊपर वाले टर्मिनल पे कनेक्ट करना है। ग्रीन वाली वायर अर्थिंग वाले टर्मिनल पे कनेक्ट होती है, देखिए यहाँ पर कनेक्ट हो गई है। अब इसके बाद यहाँ पर दो तार और बची यहाँ पर ब्लैक और रेड, आप दोनों में से किसी भी टर्मिनल पे कनेक्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर देखिए मैंने रेड वाली वायर इस वाले टर्मिनल पे कनेक्ट कर दिया है। तो यहाँ पर देखिए ये वाली वायर कनेक्ट हो चुकी है रेड वाली, और इसी के साथ यहाँ पर जो ब्लैक वाली वायर है उसे हम दूसरे टर्मिनल पर कनेक्ट कर देते हैं। यहाँ पर क्या है, फेस और न्यूट्रल सप्लाई हमें कनेक्ट करना है नीचे वाले टर्मिनल पे, आप दोनों में से किसी भी टर्मिनल पर कनेक्ट कर सकते हैं, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। तो यहाँ पर देखिए दोनों वायर को मैंने नीचे वाले टर्मिनल पर कनेक्ट कर दिया, फेस और न्यूट्रल सप्लाई और अर्थिंग वाली वायर ऊपर वाले टर्मिनल पर कनेक्ट कर दिया। अगर आप अर्थिंग वाली वायर ना भी कनेक्ट करें कनेक्ट करें तो भी कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर जो हमारा इक्विपमेंट है उसे फेस और न्यूट्रल सप्लाई चाहिए होता है, लेकिन अगर आपके घर में अर्थिंग आ रही है तो आप कनेक्ट कर सकते हैं। अर्थिंग हमारी सेफ्टी के लिए होता है, इक्विपमेंट की सेफ्टी के लिए होता है। तो देखिए यहाँ पर मैंने तीनों वायर को कनेक्ट कर दिया है। अब हमें इसके कवर को लगा देना। देखिए यहाँ पर मैंने जितने भी स्क्रू थे इसको लगा दिया और यहाँ पर हमें वायर अच्छी तरह से टाइट कर देना ताकि वायर लूज़ ना हो। देखिए यहाँ पर अब यहाँ पर वायर खींचेगी नहीं। अब इसके बैक कवर को हम लगा देते हैं। बैक कवर लगाने के बाद देखिए स्क्रू को लगा के हम टाइट कर देते हैं। देखिए यहाँ पर जो हमारा 3 Pin Plug का कनेक्शन है वो हो चुका है। अब इसे चेक करने के लिए हम एक एक्सटेंशन बोर्ड ले लेते हैं। देखिए मैंने एक्सटेंशन बोर्ड ले लिया और यहाँ पर इसके प्लग को लगा लेते हैं। इसके बाद हम चेक करते हैं। देखिए यहाँ पर मैं इसके प्लग को लगा देता हूँ। तो इस एक्सटेंशन बोर्ड को चेक करने के लिए देखिए यहाँ पर बल्ब होल्डर ले लिया मैंने। अब इसे चेक करते हैं। तो दोस्तों इस टाइप से 3 Pin Plug का कनेक्शन करना होता है। अगर आपको फिर भी कनेक्शन करने में प्रॉब्लम आ रही है तो आप Comment करके पूछ सकते हैं। तो चलिए हम चेक करते हैं दोनों वायर को लगा के। देखिए यहाँ पर हम जैसे मैंने दोनों वायर को लगाया जो हमारा बल्ब जल रहा है, इसी के साथ हम दूसरे सॉकेट में भी चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए जैसे मैंने सॉकेट में लगाया यहाँ पर बल्ब जल रहा है। तो दोस्तों अगर फिर भी आपको कनेक्शन करने में प्रॉब्लम आ रही है तो आप Comment करके पूछ सकते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना। अगर आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe कर देना। इस Bell icon को प्रेस कर देना जिससे नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।